अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप हमसे जुड़े रहें। Thank you.
Hi friends, आज का हमारा टॉपिक है राज्यपाल। राज्यपाल के अनुच्छेद हैं एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ और राज्यपाल संविधान के भाग छः में उल्लेख है। राज्यपाल के पद का प्रावधान अनुच्छेद एक सौ तिरपन में है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यपाल के पद का प्रावधान है। एक नवंबर 1956 को राज्यपाल का पद सृजित हुआ। कब सृजित हुआ राज्यपाल का पद? एक नवंबर 1956 को राज्यपाल का पद सृजित हुआ। संविधान के सातवें संशोधन द्वारा प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। संविधान के सातवें संशोधन 1956 में यह कहा गया है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। एक ही व्यक्ति दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है। एक ही व्यक्ति दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है। सामान्यतः राज्यपाल उसी राज्य का नागरिक नहीं होता है। जिस राज्य में राज्यपाल बनाया गया है वह राज्यपाल उसी राज्य का नागरिक नहीं होता है। अब आती है राज्यपाल की स्थिति। राज्यपाल को क्या कहते हैं? राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रधान या औपचारिक प्रधान होता है। राज्य का संवैधानिक या औपचारिक प्रधान राज्यपाल होता है। कार्यपालिकीय या नाममात्र का प्रधान राज्यपाल। राज्य का प्रथम नागरिक भी राज्यपाल होता है। राज्यपाल की नियुक्ति से पहले संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह लेना एक परंपरा है, संवैधानिक आवश्यकता नहीं। जब किसी राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है तो उससे पहले संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह ली जाती है और ये सलाह लेना एक परंपरा है, संवैधानिक आवश्यकता नहीं है, इसका संविधान में उल्लेख नहीं है। अब राज्यपाल की योग्यताओं का अनुच्छेद कौन सा है? एक सौ सत्तावन। राज्यपाल की योग्यताएं क्या क्या होनी चाहिए? राज्यपाल भारत का नागरिक हो, उम्र कम से कम 35 वर्ष हो और अधिकतम अनिश्चित। अब आती है राज्यपाल की नियुक्ति। राज्यपाल की नियुक्ति का अनुच्छेद है 155। राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा केंद्रीय मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पर अनुच्छेद 155 के तहत की जाती है। राज्यपाल अपनी शपथ कौन से अनुच्छेद के तहत लेता है? राज्यपाल अनुच्छेद एक सौ उनसठ के तहत शपथ लेता है और राज्यपाल को शपथ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाई जाती है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा राज्यपाल को अनुच्छेद एक सौ उनसठ के तहत शपथ दिलाई जाती है। अब आता है राज्यपाल का कार्यकाल अनुच्छेद एक सौ छप्पन में। राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? शपथ ग्रहण से राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, जिसकी अधिकतम अवधि पाँच वर्ष होती है।
अब राज्यपाल का वेतन कितना होता है? एक लाख दस हजार प्रति माह। राज्यपाल का वेतन कितना होता है? एक लाख दस हजार रुपये प्रति माह। अब त्यागपत्र, राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करते हैं? राष्ट्रपति को संबोधित करते हैं। राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है। अब राज्यपाल को पद से कैसे हटाया जा सकता है? राष्ट्रपति जब चाहे राज्यपाल को पद से हटा सकता है। अब राज्यपाल की भूमिका बुद्धिमान परामर्शदाता और मध्यस्थ की है। तो एग्जाम में आता है कि किसकी भूमिका बुद्धिमान परामर्शदाता और मध्यस्थ की है, तो राज्यपाल की भूमिका बुद्धिमान परामर्शदाता और मध्यस्थ की है। सरोजिनी नायडू के अनुसार राज्यपाल उस पक्षी की तरह हैं जो सोने के पिंजरे में बंद हैं। तो यह भी एक क्वेश्चन बनता है कि यह परिभाषा किसने दी है कि राज्यपाल उस पक्षी की तरह हैं जो सोने के पिंजरे में बंद हैं, तो किसने दी है? सरोजिनी नायडू ने दी है। अब आती है राज्यपाल की शक्तियाँ, कार्यकारी शक्तियाँ। कार्यकारी शक्तियों में क्या आएगा? राज्यपाल राज्य का कार्यपालिका प्रधान होता है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल सीएम से विधायी और प्रशासनिक कार्यों के बारे में जानकारी मांग सकता है। किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल सीएम से विधायी या प्रशासकीय कार्यों के बारे में जानकारी मांग सकता है? तो अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल मुख्यमंत्री से विधायी या प्रशासकीय कार्यों के बारे में जानकारी मांग सकता है। मुख्यमंत्री का कर्तव्य है कि वह राज्यपाल को मांगी गई जानकारी दे। अब आएगी नियुक्ति की शक्ति। राज्यपाल किसकी नियुक्ति करता है? सीएम की नियुक्ति, राज्यों के मंत्री, Rpsc के सदस्य व अध्यक्ष, राज्य विश्वविद्यालय के कुलपति, राज्य निर्वाचन आयुक्त, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। राज्यपाल राज्य का कुलाधिपति होता है। राज्यपाल राज्य का कुलाधिपति होता है। अब आएगी विधायी शक्तियाँ। राज्यपाल विधानमंडल का मुख्य अंग होता है। राज्यपाल विधानसभा के सत्र बुलाता है, सत्रावसान करता है और विधानसभा भंग करता है अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत। तो अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत राज्यपाल विधानसभा के सत्र बुलाता है, सत्रावसान करता है और विधानसभा भंग करता है। अनुच्छेद एक सौ पिचहत्तर के तहत विधानमंडल में संदेश भेजता है राज्यपाल। तो राज्यपाल अनुच्छेद एक सौ पिचहत्तर के तहत विधानमंडल में संदेश भेजता है। राज्यपाल का विशेष अभिभाषण अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर के तहत।
अनुच्छेद 200 के तहत विधेयकों पर राज्यपाल की अंतिम अनुमति से ही विधेयक कानून बनते हैं। अनुच्छेद 200 के तहत कोई विधेयक पर राज्यपाल की अंतिम अनुमति से ही वह विधेयक कानून का रूप लेता है। अब विधेयक पर राज्यपाल के विकल्प क्या क्या हैं? विधेयक पर स्वीकृति देना, जिससे विधेयक कानून बन जाएगा। स्वीकृति नहीं देना, जिससे विधेयक समाप्त हो जाएगा। विधेयक को पुनः विचार के लिए लौटाना, लेकिन राज्यपाल धन विधेयक को नहीं लौटा सकता और उस पर हस्ताक्षर करना अनिवार्य होता है। विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेज देना, राष्ट्रपति के पास भेजने के बाद उस विधेयक की सभी ज़िम्मेदारी राष्ट्रपति के पास होगी। जैसे कोई विधेयक आता है राज्यपाल के पास, लेकिन राज्यपाल उस विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेज देता है, तो राष्ट्रपति के पास राष्ट्रपति के पास भेजने के बाद उस विधेयक की सभी ज़िम्मेदारी राष्ट्रपति के पास होगी। अनुच्छेद 333 के अनुसार विधानसभा में राज्यपाल एक आंग्ल भारतीय सदस्य का मनोनयन करता है। कौन से अनुच्छेद के अनुसार? अनुच्छेद 333 के अनुसार राज्यपाल विधानसभा में एक आंग्ल भारतीय सदस्य का मनोनयन करता है। विधान परिषद में एक बटे छह सदस्यों का मनोनयन राज्यपाल करता है। अनुच्छेद 213 एक के अनुसार अध्यादेश जारी करने की शक्ति राज्यपाल के पास है। तो अध्यादेश जारी करने की शक्ति का अनुच्छेद कौन सा है? 213 एक के अनुसार। और इस अध्यादेश की अवधि कितने सप्ताह तक होती है? छह सप्ताह तक होती है। जब विधानसभा सत्र में नहीं हो तब आवश्यकता पड़ने पर राज्यपाल द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है और इसका प्रभाव कानून या अधिनियम के समान ही होता है। और इस अध्यादेश की न्यूनतम अवधि क्या है? विधानसभा के पुनः बैठने से छः सप्ताह तक प्रभावी। यह अध्यादेश विधानसभा के पुनः बैठने से छः सप्ताह तक प्रभावी रहा है। विधानसभा स्वीकृति देकर इस अध्यादेश को स्थायी कानून भी बना सकती है। अगर विधानसभा चाहे तो इसे स्वीकृति देकर इसे स्थायी कानून भी बना सकती है। अनुच्छेद 202 में राज्यपाल द्वारा राज्य का बजट पेश किया जाता है। अनुच्छेद 202 के अनुसार राज्यपाल द्वारा राज्य का बजट पेश किया जाता है। अब आती है आपातकालीन शक्तियाँ। राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राज्यपाल की सूचना पर राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। राज्य में अगर संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए तो राज्यपाल की सूचना पर राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। अब आती है न्यायिक शक्तियाँ।
समाधान की शक्ति का अनुच्छेद कौन सा है? एक सौ इकसठ। राज्यपाल की समाधान की शक्ति का अनुच्छेद है एक सौ इकसठ। मृत्युदंड या सेना न्यायालय द्वारा दिए गए दंडों के अलावा राज्यपाल किसी भी दंड को क्षमा, परिवर्तित या लघु कर सकता है। अगर मृत्युदंड दिया गया है या सेना न्यायालय द्वारा दंड दिया गया है तो इन दंडों को राज्यपाल क्षमा नहीं कर सकता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलाना ये राज्यपाल करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। कार्यवाहक राज्यपाल की नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। कार्यवाहक राज्यपाल की नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है। राजस्थान के दूसरे राज्यपाल डॉक्टर संपूर्णानंद थे। डॉक्टर संपूर्णानंद के समय राजस्थान में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा। अब तक राजस्थान में चार बार राष्ट्रपति शासन लगा है। अब आता है राज्यपाल से संबंधित अनुच्छेद। राज्यपाल के पद का प्रावधान किसमें है? अनुच्छेद एक सौ तिरपन में पद का प्रावधान। अब राज्यपाल, राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित है। ये अनुच्छेद कौन सा है? एक सौ चौपन। राज्यपाल की नियुक्ति अनुच्छेद एक सौ पचपन। राज्यपाल का कार्यकाल अनुच्छेद एक सौ छप्पन। राज्यपाल की योग्यताएँ अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और एक सौ अट्ठावन। राज्यपाल की शपथ अनुच्छेद एक सौ उनसाठ। क्षमादान की शक्ति अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत। अब राज्यपाल की शक्तियाँ अनुच्छेद एक सौ तिरसठ। राज्यपाल विधानसभा के सत्र बुलाता है, सत्रावसान करता है और विधानसभा भंग करता है अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत। राज्यपाल विधानमंडल में संदेश भेजता है अनुच्छेद एक सौ पिचहत्तर के तहत। राज्यपाल का विशेष अभिभाषण अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर के तहत। कोई विधेयक राज्यपाल की अंतिम अनुमति से ही कानून बनते हैं, इसका अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद 200। अध्यादेश जारी करने की शक्ति का अनुच्छेद कौन सा है राज्यपाल का? अनुच्छेद 213 एक। राज्य के उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्यपाल राज्य में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति और पदोन्नति से संबंधित विषयों का निर्णय करता है। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 233। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि राज्यपाल राज्य में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत करता है? अनुच्छेद 233 के तहत। विधानसभा में एक आंग्ल भारतीय सदस्य का मनोनयन किस अनुच्छेद के तहत करता है राज्यपाल? अनुच्छेद 333 के तहत। राज्यपाल द्वारा राज्य का बजट पेश करना अनुच्छेद 202 के तहत।
राष्ट्रपति राज्यपाल को उन आकस्मिक स्थितियों के संबंध में कार्य करने का अधिकार दे सकता है जिनके संबंध में संविधान मौन है। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 160 के तहत। राज्यपाल सीएम से विधायी और प्रशासनिक कार्यों के बारे में जानकारी मांग सकता है अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत। अब आएंगे राजस्थान के राज्यपाल कौन-कौन से थे। पहले राज्यपाल थे गुरुमुख निहाल सिंह, जो सबसे पहले राज्यपाल बने। सर्वाधिक कार्यकाल वाले राज्यपाल भी गुरुमुख निहाल सिंह थे। एक नवंबर 1956 से 15 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक। तो सर्वाधिक कार्यकाल वाले राज्यपाल कौन से हैं? गुरुमुख निहाल सिंह। दूसरे राज्यपाल थे डॉक्टर संपूर्णानंद। प्रथम राष्ट्रपति शासन के समय राजस्थान के राज्यपाल कौन थे? संपूर्णानंद। तीसरे हैं सरदार हुकुम सिंह, जो कि पूर्व लोकसभा अध्यक्ष थे। चौथे हैं सरदार जोगेंद्र सिंह। ये इस पे क्वेश्चन बनता है कि सर्वप्रथम राज्यपाल के पद से त्यागपत्र देने वाले राजस्थान के राज्यपाल कौन से हैं? सरदार जोगेंद्र सिंह। अब आते हैं रघुकुल तिलक, ये पूर्व Rpsc सदस्य थे। ओम प्रकाश मेहरा पूर्व वायुसेना अध्यक्ष थे। राजस्थान के वह राज्यपाल जो पूर्व वायुसेना अध्यक्ष थे कौन से हैं? ओम प्रकाश मेहरा। बसंत राव बांडूजी पाटिल, ये महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री थे, उसके बाद राजस्थान के राज्यपाल बने। फिर आते हैं सुखदेव प्रसाद, फिर आते हैं प्रोफेसर देवी प्रसाद चट्टोपाध्याय, फिर है डॉक्टर मरीचेन्ना रेड्डी, जो कि आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे। अब आता है बलिराम भगत, ये भी पूर्व लोकसभा अध्यक्ष थे। दरबारा सिंह, पद पर रहते हुए मृत्यु वाले प्रथम राजस्थान राज्यपाल कौन है? दरबारा सिंह। अंशुमान सिंह, ये राजस्थान हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश थे। निर्मल चंद जैन, इनकी भी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई। फिर आते हैं मदन लाल खुराना, ये दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री थे। प्रतिभा पाटिल, प्रथम महिला राज्यपाल राजस्थान की प्रतिभा पाटिल। शैलेंद्र कुमार सिंह और प्रभा राव, इन दोनों की भी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई। तो कौन कौन से राज्यपाल हैं जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई? एक तो है दरबारा सिंह, फिर है निर्मल चंद जैन, फिर है शैलेंद्र कुमार सिंह, फिर है प्रभा राव, फिर है शिवराज पाटिल, मार्गरेट अल्वा और वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कल्याण सिंह, जो कि उत्तर प्रदेश के हैं। इस प्रकार ये आज का टॉपिक भी फिनिश हुआ। Thank you.